हलो दोस्तों आप लोग को फिर से इस नए वीडियो में फिर से स्वागत है इस वीडियो में हम लोग नेश्ट प्रस्मली को देखेंगे नेश्ट प्रस्मली को जो क्योशन है उसको हम लोग स्वाल करेंगे तो इससे पहले आप लोग जो टेबल वाला जो सुत्र आप लोग क से बन जाए ठीक है तो अवस से ही उसको आप लोग देख लेना मैं डिस्क्रिप्रेशन बाकसे में डाल दूंगा और जो आप लोग के स्कीन में जो आ रहा है उसको उसी को आप लोग को याद करना है ठीक है तो चलिए इसके संद को हम लोग देख लेते हैं फिर बनाएंगे ठीक है तो अन तक बने रहना बहुत ही मजे तरीके से इसको हम लोग पढ़ेंगे ठीक है आप लोगों से अवासी ही बन जाएगा ऐसे सालो करके हम बताएंगे ठीक है तो देखें ये प्रस्णाली का दूसरा का दो के सन उठाया हूं इस यूडियो में हम लोग इन ही दो के सन को देखेंगे चल यह तो बनाते हैं तो पहला के सन क्या है देखिए डू औरू 3 कॉस्च ठीटा यह कॉस्च ठीटा यह थीटा स्वेंगा त्ने लोग एक त इसमें तुम तहया तनकर बहलीग जिरो रीक है क्या 5 इनसर होगा फिर यह को सीह को हम लोग प्रूप करेंगे अब ओके बुक क्या जोगा जिरू तक नावताइब टहिटी इसका अरथ क्या होता रेकष़ बाता है 0 अब चलिए इसको हम लोगी स्टार्ट करते हैं, ठीक है, क्योसान एक बार और परता हूँ, इसके बाद बनाएंगे अराम से, ठीक है, दो कॉस इसका ठीटा, मैनस अंडर उर तीन कॉस ठीटा, एक्वल जीरो, ऐसा क्योसान आगो के लिए आएगा बनाने के लिए, तो एक काम करना, पहले देख लेना कि क्योसान को अच्छे तरीका से, ठीक है, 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 ठीक ह ठीक है और जो अलग-अलग रहता है इसको में थोड़ा सा मेनथ करना पड़ता है ठीक है तो चलेए बनाते हैं तो अगला इस टेप हमारे क्या मारे किया हो तो चलो cos theta को common निकाल दिया, अब देखो यहाँ पर क्या आएगा, 2 cos theta minus under 3, यह तो cos theta common निकाल गया है, equal 0, ठीक है, अब देखिए अगला step, आप लोग पढ़ चुके हो, पिछले part को वर्ग समीकरण में की कैसे बनाते हैं, ठीक वैसे इसको भी हम लोग बनाएंगे, ठीक है, एक बार क्या लेना, cos theta equal 0 लेना, और एक बार 2 cos theta minus under 3, equal 0 लेना, ठीक है, तो यह हो जाएगा, cos theta equal 0, और एक बार, और क्या होगा, तथा लिक सकते हो, आप लोग, 2 cos theta minus under root 3, equal 0, ऐसे question को आप लोग साल कर लिये हो, वर्ग समीकरण में की कैसे 0 लेते हैं, ठीक है, अब चलिए बनाते हैं, आप लोग साडिक को अच्छी तरेका से याद कर लिये होगे, तो आप लोग को याद होगा, cos 0 अंस है न, cos कितने अं zero होता है, तो आप लोग को याद कर लिये होगा, cos 90 अंस कमान कितना होता है, ठीक है, तो इसी को लिखना पड़ेगा, cos theta equal cos 90 कमान क्या होता है, जी, zero होता है, cos 90 कमान zero होता है, तो यहाँ पर cos हट जाएगा, theta का मान हमें मिल जाएगा, theta equal 90 अंस, एक answer रिया हो गया, देखे हम ने असानी से ठीटा कमान निकाल लिया, ठीक है? ठीटा कमान कितना अंच? नब्यांच ठीक, इसी तरह से इसको भी हम लोग निकालेंगे ठीटा कमान, चलिया निकालते हैं, तो सबसे पहले काम करना है कि अंडर उर 3 को रैट से पक्छांतर करेंगे तो 2 cos theta equal right side जाकर ये plus मह जाएगा अंडर उर 3 ठीक है अब देखो दो इसके सांद गुड़ा का संबंध है जानते हो आप लोग पक्छांतर करते हैं तो भाग में जाएगा इधर तो चलिए कर लेते हैं cos theta equal अंडर उर 3 बटे 2 अब फिर से यहाँ पर सांडियक देखिए आप लोग याद कि यह अच्छी तरीका से तो बनाने में दिक्कत नहीं होगा ये जो cos theta का जो ये है ना अंडर उर 3 बटे 2 जो हमें मिला है वह cos theta 30 cents का मान है cos 30 cents का मान कितना होता है जी अंडर उर 3 बटे 2 फिर सको हम लोग लिख सकते हैं cos theta equal cos 30 cents लिखना ठीक है क्योंकि cos 30 cents का मान कितना होता है अंडर उर 3 बटे 2 ठीक है अब यहाँ पर cos cos हटेगा कटाना मत के लोग कटा देते हैं बड़ा प्राब्लम है बड़ा दिक्कत होगा है तो cos cos तो हट जाएगा तो theta के जगह में क्या है जी यह 30 cents है हमें बहुत असानी तरीका से देखो इसको हमें आप लोग के लिए solve कर लिया ठीक है हमें क्या मिला answer theta command 90 cents मिला और यहां से theta command कितना अंस मिला 30 cents मिला इसको बनाने के लिए आप लोग को table याद करना पड़ेगा जो लोग याद नहीं कियो अब अब से ही कर लेना कोई प्राब्दम नहीं जाएगा कोई दिक्कत नहीं होगा बहुत ही प्यारे तरीके से आप लोग उसे भी बन जाएगा ठीक है अब लोग इसके इसके इसाथ लेलो या फिर नोट कर लो ठीक है पहुच करके वीडियो को अब देखते हैं दूसरा question ठीक है चलिए इसको रब कर लेते हैं देखिए हमारा दूसरा question क्या बोलता है फिर इसको भी बहुत ही आसान से बनाएंगे ठीक है देखो two sin square theta minus cos theta equal 1 ठीक है इसमें भी theta का मान ज्याद करना है किस का मान ज्याद करना है theta का मान तो चलिए इसको भी ज्याद करते हैं मैंने पहले ही start के वीडियो में आप बता दिया था यदि यह दोनों brother नहीं है same नहीं है कहने का यहरत है कि यह westra में लग ज्याए जिसका सुूद्रा है उसको आप लोग युज करनाए ठीक है आप लोग सूत्र वाल्यश्काय वीडियो अवस्ते देखना ताकि ऐसे क्युसन को बनाने में भी परसानि नहों चलिए मैंने आप लोग को सुत्र बता दिया था है ना यहां पर मैं सुत्र को लिख देता हूं अब लोग सैनिसका ठीटा प्लस कॉस इसका ठीटा कमांद क्या होता है एक होता है ठीक है जिसको सरो सभी का सुत्र बला जाता है तो यहां से देखिए सैनिसका ठीटा का वैलू हमें मिल जाएगा यदि cos इसका ठीटा को right side पक्छांतर कर देंगे, तो यहाँ से sin इसका ठीटा equal, sin इसका ठीटा equal क्या हो जाएगा, cos इसका ठीटा को उधर पक्छांतर करेंगे, तो 1-cos इसका ठीटा मिलेगा, देखिए हमने sin इसका ठीटा का, जो सुत्र है इसको यहां से निकाल लिया 1-cos इसका ठीटा तो यहां पर हम लोग सेन इसका ठीटा के जगा में 1-cos इसका ठीटा को रख सकते हैं तो देखो दोनों चेंज हो गया ना यह भी कास बन गया और यह भी कास बन गया बहुत ही असान है यदि सुत्रयाद है तो बहुत ही असान है चलिए यहां पर रखते हैं जी है ना यहां पर इसी को रखते हैं और हल करते हैं आगे क्या होता है 2 सेन इसका ठीटा का मान क्या है 1-cos इसका ठीटा ठीक है मान इसका ठीटा बराबर क्या 1 ठीक है यहां पर मैं किवल मान को रखा हूं अब अगला हल करेंगे तो अगला हल करने के लिए इसमें 2 का गुड़ा करना पड़ेगा तो चलिया 2 का गुड़ा कर लेते हैं है ना तो 2 एकं 2 minus 2 cos square क्या होगा ठीटा, दोruát कौस स्क्राइब माइनस कौसज़टा बराबर एक ठीक है, यहां तक केवल दूखा मःट्िप्लाइ किया हूँ अब अगला देखते हैं अब इसमें खांक करो, माइनस धिनह का दोनों पक्षों में गुड़ा करते ना सके ट्रिट यह हो जाएगा प्लस कॉस्फट इक्वब में ये क्या होजाएगा माइनस एक ठीक है अब अगला देखिए इस माइनस एक को रैट लेप्ट हैं साइट पक्छंदर कर देंगे इधर पक्छंदर कर दो जी तो यह हो जाएगा इसको मैं पहले लिख रहा हूं दो प्लस कॉश्ठ थिटा, इस मैनस दो को उधर लिख देता हूं, मैनस दो, ठीक है, अब मैनस एक को पक चांतर करेंगे, तो इस बारा कर हो जाएगा, प्लस एक, ठीक है यहाँ तक, अब अगला देखिए क्या होगा दो कॉस इसका ठीटा प्लस कॉस ठीटा माइनस दो प्लस एक कितना आता है आप लोग जानते हो कितना आएगा माइनस एक एक एकवल जीरो अब यहाँ से पुना देखिए वर्ग समीकरंड जैसा हमें इक्योसन मिल गया है और इसको आप लोग पिछले पार्ट में पढ़ चुके हो है ना पिछले प्रशनवाली में पढ़ चुके वर्ग समीकरंड कैसे बनाते हैं इसके दो तिन विधी है उन दोनों तिन विधी से आप लोग इसको बना सकते हैं ठीक है एक तो मध्यपद को टोड कर बनाते हैं है ना और ये के सिरिधराचारी वाला सुत्र है उससे भी आप लोग बना सकते हो ठीक है तो चलिए इसको बनाते हैं मध्यपद को टोड कर तो यहाँ पर देखिए क्या होगा यह स्टार्टिंग का जो गुडांग होता है उसका जो गुडा किसके साथ होता है लास्ट के अंग के साथ तो माइनस दो आ जाएगा ठीक है अब मध्यकद के पद देखो मध्यकद कॉस्ठीट का गुडांग कितना है जी एक है तो उसको ऐसा टोड़ा जाता है जिसका गुड़ा करने पर ये लास्ट वाला पद आना चाहिए और जिसको जोड़ने पर घटाने पर बीच वाला पद आना चाहिए इतना तो आप लोग जानते होंगे तो चलिए इसको मैं लिख देता हूँ मध्य का पद क्या हो जाएगा देखो गुड़ा करने पर माइनस दू आया और मध्य पद को यहाँ पर लिख देता हूँ माइनस दू ठीक है मध्य पद एक है जोड़ने फिर घटाने पर क्या आना चाहिए जी प्लस एक आना चाहिए, ठीक है, तो क्या होगा, देखो, ये दो गुड़ा क्या कर देंगे, मैनस एक, है न, दो संख्या ढूनना है, दो अंग ढूनना है, तो एक अंग क्या मिला, दो मिला, और एक अंग मैनस एक मिला, इसी का गुड़ा करने पर कितना आजाएगा, मैनस दो जाएगा और दो में मायनास को घटाँ कितना आजाएगा प्लस है अर्थात मध्य का पद आ खाया ठीक अर्थात दो अंग हमें क्या मिला दो और मायनासेग ठीक इसी के अधार में हम लोग इसको बनाएंगे ठीक तो चल यह इसको लिखते हैं 2 cos θE, 2 पर 2, और Мाइनस 1. तो उसी के अंकों की औधार में, मध्धपत को टोड़ कर लिगेंगे, तो 2 cos θE minus cos θE. ठीक है, 2 में 1 घटेगा, तो cos θE आ जायेगा, ठीक है, माइनस 1 इकोल 0. ठीक है, यहां पर मैं मध्धपत को, तोड़ के आप लोग को बता दिया अब अगला जानते हो दोदो का पत बनाते हैं ठीक है दोदो को का पत बना के अगला सालो किया जाता है तो दोदो का पत कैसे बनाते हैं देखिए क्या होगा चलो मैं इन दोनों का पत बना दिया और इन दोनों का पत बना दिया ठीक है अब जो common निकलता है उसको तो common निकालते हैं, फिर next को salve किया जाता है, जी next पत को, ठीक है, तो ये क्या हो जागा, देखो, दोनों में common निकला, cos theta भी क्या निकलिएगा, common, cos theta common, तो यहां पर क्या बचा, cos theta plus 2, ठीक है, cos theta plus, 1 बचेगा, क्योंकि यह तो पूरा कामा निकल गया है 2 cos theta यहाँ पर तो plus 1 बचेगा ठीक है अब यहाँ पर देखिए इसमें किवल minus 1 दिखाई दे रहा है minus 1 है यहाँ पर एक बात और ध्यान रखना जो यहाँ पर जो कोश्टक में आया है न उतना इधर भी आना चाहिए ऐसा होता है इसम इसमें जो कोश्टक में आता है ठीक वैसे इधर भी आना चीम है इसा होता है तो यहाँ पर देखिए क्या चीज को हम लोग कामन निकाले तो यह आएगा तो यहाँ पर minus लिक ले जी तो यहाँ पर मैना सीना कामन निकाल दो और एक बाहर निकलेगा तभी तो यह बचेगा ठीक है, equal में क्या हो जाएगा, 0, यहां तक सबको clear है, यदि यह वीडियो आप लोग को अच्छा लग रहा होगा, तो please like करना ना भूलना, ठीक है, अब देखिए next step हमारा क्या होगा, अब इन दोनों में पुना क्या कामा निकल रहा है, cos theta plus 1, ठीक है, cos theta plus 1, दोनों पदों मे हैं, और हम लोग जानते हैं कि दोनों पदों में जो रहता है वही तो कामा निकलता है न, तो चलिए next step इधर मैं बना देता हूँ, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा, कामा निकल गया, तो cos theta plus 1, कामा निकला, तो बचा क्या जी, देखो, 2 cos theta minus 1 बचा, ठीक है, उसी को दूसर कोस्टक में लिख दो, 2 cos theta minus 1 equal 0, ठीक है, यहां तक clear है सबको, अब आप लोग जानते हो, है न, cos theta plus 1 equal 1 बार 0 लेना, और 2 cos theta minus 1 equal 0 लेना, चलो, बनाते हैं, जल्दी से, cos theta plus 1 equal 0, तथा, क्या होगा, 2 cos theta minus 1 equal 0, अब अगला क्या होगा, पक्छंतर करके, इसको बनाएंगे, चलिए, minus 1 को पक्छंतर करेंगे, तो cos theta equal minus 1, अब आप लोग के, बूक में यह बोला गया है, कि 0 से लेकर 90 अंस तक के मान को निकलना है, है न, तो आप उक सांडिक को देखिए, cos theta का मान, जो है, 0 से ल रिडात्मक नहीं होता, क्या नहीं होता, इसलिए cos theta minus 1 जो आया है, उसको अमान्य मानना, क्या मानना, अमान्य है, यह इंसर यह इंसर नहीं हो सकता, ठीक है, अब उसके परशाथ, इसको देखो, ठीक है, तो इसको देखेंगे, तो 2 cos theta minus 1 कुधर पक्छंतर करो, तो उस पर प्लस 1 हो जाएगा, अब इसके बाद और आगे हल करोगे, लोगों पक्छंतर करने पर क्या होगा, एक बटे 2, अब यह तो मान जानते हो ना, टेबल देखो होगे, याद की होगे, तो cos, है ना, cos जो साट अंस जो होता है, cos साट अंस का मान कितना होता है, एक बटे 2 होता है ठीक है, तो इसको हम लोग असानी से लिख सकते हैं, cos theta equal cos कितने अंस का मान है, साट अंस का मान है, हम लोग बहुत ही लिख सकते हैं इसको, कि cos साट अंस का मान एक बटे 2 होता है, ठीक है, cos साट अंस का मान कितना होता है, एक बटे 2, अब यहाँ से cos, cos हट गया, theta के जगा मे हमने देखे बहुत ही असान से दोनों के संको क्या कर लिए साल कर लिए आप लोग अवस्ती प्रेटिस किजिए आप लोग उसे भी बन जाएगा और सांथ ही साथ आप लोग टेबल को भी याद किजिए ठीक है इस्क्रिन सार्थ ले सकते हो भी एप लोग लोग लिखना चाहोगे तो फिर नेस्ट वीडियो में हम जोग को इधर देखते जाएंगे आपको वीडियो मुए बने रहना और चैनल पर आदöt लाइक नंए किये होगे तो लाइक करदो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो ठीक है नेश्टे वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए जय हिन जय भारत